एक जुलाई के ईश्वर में आप सबका स्वागत है। आज हम इस वरदान की बात करने से पहले आपको बताना चाहेंगे कि हमारे इसी चैनल पर RAJYOGA SELF HEALING MEDITATION पर अगर आप लाइव वाले फोल्डर में जाते हैं तो आपको एवरी डे के अमृत वेला, जिसको हम ब्रह्म मुहूर्त कहते हैं, सुबह चार बजे से लेकर के चार पैंतालीस तक का meditation सेशन मिलता है। Different speakers, different experiences and बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट healing एक्सपीरियंसेस हर कोई इसमें अनुभव कर सकते हैं। अगर आप चार से चार पैंतालीस, है ना, पौने पाँच तक अगर आप उठ नहीं पाते हैं तो आप इसी सेशन को जो हमारे लाइव उसमें है, आप इवनिंग टाइम पर किसी और फ्री टाइम पर भी आप सुन सकते हैं। है फोर्टी फाइव मिनट्स का, लेकिन आप पाँच मिनट निकालें, दस मिनट की meditation करें, पंद्रह मिनट की meditation करें, आपके ऊपर है। डोंट मिस आउट, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट meditation सेशंस है और ये एवरी डे होती हैं और ये इसकी लाइव रिकॉर्डिंग हमारे लाइव टैग के ऊपर है RAJYOGA SELF HEALING MEDITATION पे। जाइए, विजिट करिए, सुनिए और अपने जीवन को बदलिए। omshanti. Let's get back. हमारा आज का वरदान परमात्मा कहते हैं, ब्राह्मण जीवन में सदा चियरफुल और केयरफुल मूड में रहने वाले कम्बाइन्ड रूपधारी भवा। यदि किसी भी परिस्थिति में प्रसन्नता की मूड परिवर्तन होती है, कि हमारे अंदर की जो खुशी है वो कहीं ना कहीं गायब हो जाती है, कोई स्थिति, कोई परिस्थिति, स्व की स्थिति हो सकती है, परिस्थिति हो सकती है, व्यक्ति हो सकता है, अगर कोई भी चीज़ अगर हमारे मूड को ऊपर नीचे करती है तो उसे सदा काल की प्रसन्नता नहीं कहेंगे। परमात्मा कहते हैं अपने आप को चेक करो, हमारी सदा काल की प्रसन्नता है कि हमारा मूड ऊपर नीचे हो रहा है। ब्राह्मण जीवन में सदा चियरफुल और केयरफुल मूड हो। केयरफुल किससे रहना है, चियरफुल क्यों रहना है, ये हम समझेंगे। चियरफुल तब रह पाते हैं जब हम परमात्मा पिता के साथ में जुड़े रहते हैं। हमें परमात्मा पिता मिल गया, सब कुछ मिल गया। तो परमात्मा पिता मिल गया, सब कुछ मिल गया, उसने हमें अपनी गोद में ले लिया है, हमें रास्ता दिखाते जा रहा है, हमें गाइड करता जा रहा है, बस और क्या चाहिए। और केयरफुल मूड हो। केयरफुल क्या होना है इसमें कि हमारा ये मूड कभी ऊपर नीचे ना हो, इसको चेक करना। हमारे अंदर संकल्प अपवित्र ना चल जाए, हमारे अंदर बदले की भावना ना आ जाए, हमारे अंदर घृणा ना आ जाए, हमारे अंदर किसी के प्रति नफरत ना आ जाए। बस ये इसके लिए हमें केयरफुल रहना नहीं, क्योंकि वही हमारे मूड को ऊपर नीचे करता है। और साथ ही साथ हमारा चीज़ों से लगाव ना हो जाए। कभी-कभी सक्सेस के साथ भी हमारा अगर लगाव होता है तो फिर हम परास्त होते हुए हम बिल्कुल ही नेगेटिव हो जाते हैं, या तो फिर हम बिल्कुल ही अपने साथ में असंतुष्ट हो जाते हैं, या हम खुशी को कहीं ना कहीं खो देते हैं। तो परास्त होना, जय पराजय, है ना, इन सारी चीज़ों में हमें एक समान रहने के लिए परमात्मा कह रहे हैं, तो मूड हमारा ऊपर नीचे ना हो। किसी ने सराहना कर दी, हम बहुत खुश हो गए, किसी ने हमारी बदनामी कर दी, हम नीचे आ गए, या हम रिस्पॉन्स करना शुरू कर दिए।
मूड बदलनी नहीं चाहिए, परमात्मा कहते हैं। मूड एक समान रहना चाहिए। परमात्मा मिल गया, सब कुछ मिल गया। और अगर परमात्मा मिल गया, परमात्मा ने हमारा हाथ पकड़ लिया तो हमें वो पार भी वही लगाएगा। जब मूड बदलती बदलती है तो कहते हैं मुझे तो एकांत चाहिए, मुझे किसी से बात नहीं करनी है, मुझे किसी से मिलना नहीं है, मेरा दरवाज़ा बंद कर दो, मुझे खाना अलग से दे दो, मैं किसी से मिलना नहीं चाहूँगी, बात नहीं करना चाहूँगी, मुझे अपना टाइम चाहिए। ये सारे हम बहाने जब देते हैं, इसका मतलब क्या हुआ, हम कहीं ना कहीं परमात्मा से बिछड़ गए हैं। हमने परमात्मा पर विश्वास करना छोड़ दिया, हमने परमात्मा को अपना पिता मानना छोड़ दिया है, परमात्मा को अपना साथी मानना छोड़ दिया। यहाँ गलती कर दी हमने बहुत बड़ी, हमें अपने आप को अकेला कर दिया है। आज मेरा मूड ऐसा है, क्या कहते हैं हम, आज मेरा मूड ऐसा है। मूड बदलती तब है जब अकेले होते हो। तो अकेला होना मतलब कि संसार ने मुझे सारी परेशानियों से घेर कर रखा है, व्यक्तियों ने वस्तुओं से वस्तुओं से मुझे परेशानी आ रही है, वैभवों से परेशानी आ रही है, संबंधियों से परेशानी आ रही है, तो हम क्या हो गए, अकेले हो गए। और अगर अपने आप को अकेला समझ लिया तो परमात्मा कहते हैं मूड ऑफ होगा ही होगा। सदा कम्बाइंड रूप में रहो तो मूड नहीं बदलेगी कि परमात्मा मेरा साथी है, परमात्मा मेरा गाइड है, वही रास्ता निकालेगा, उसी ने मुझे इस रास्ते में डाला है तो वही मुझे निकाल के लेके जाएगा। omshanti.